हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN में। बात करने वाले भाई देखो अपना आज के लिए जो मैच यहाँ से रहने वाला है तीसरा ओडीआई। पहला अच्छा गया, दूसरा अच्छा गया, बारी है तीसरे ओडीआई की। अब क्या रहती है इस मैच के रिलेटेड जो प्रेडिक्शन है, क्या रहती है इस मैच के रिलेटेड टीम, सारी चीज़ें करने वाले हैं डिस्कस। और लास्ट मैच तो मैं बोलूँगा धागा खोल दिया एकदम। कहाँ तो भाई वुमेन्स ओडीआई में एक सेंचुरी देखने को तरस जाते हैं लोग, एक ही मैच में चार सेंचुरी देखने को मिल गई थी। कैप ने भी लगा दी, वोल्वार्ड्ट ने लगा दी, स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर, सबने सेंचुरी लगा दी और बॉलर्स के धागे खुल गए। फिर नहीं, बॉलर्स फिर बेचारे इधर उधर भाग रहे थे कि हमें भी छोड़ दो थोड़ा तो इस मैच में। तो इस मैच में क्या हो सकता है, क्या इस मैच में वापस रन्स बनेंगे, क्या इस मैच में विकेट्स गिरेंगी, क्योंकि अभी तक ना पहले और दूसरे मैच में बड़ा अंतर रहा है, स्पेशली साउथ अफ्रीका की बैटिंग में। तो आज क्या हो सकता है बात करने वाले हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखोगे तभी सारी चीज़ें पता चलेंगी। और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी शुरू करते हैं, ठीक है। बाकी चलो बात करें इस पे तो भाई ऐसा है कि एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में ही वापस से मुकाबला खेला जाएगा। अब हर बार ना कहीं ना कहीं देखो इस ट्रैक पर ना स्पिनर को मदद रहती है, बट उतनी नहीं कि भाई एकदम ये एक हमेशा से बैटिंग ट्रैक रहा है, एक बॉलिंग ट्रैक के रूप में कन्वर्ट हो जाए, तो वो वाली चीज़ नहीं देखने को मिलती है। तो पहले मैच में क्या रहा, इंडियन टीम ने रन बनाए, यहाँ से साउथ अफ्रीका चौक कर गई, बड़ी जल्दी आउट हो गए वो, एंड कुछ बैट्समैन ने उनके खराब शॉट खेले। दूसरे मैच में इंडिया ने भी अच्छी बैटिंग की, साउथ अफ्रीका ने भी बड़ी संभल कर बैटिंग की, एंड इवन 300 प्लस के टारगेट में जहां Indian team one sided win करनी चाहिए थी वहां पर भाई 135 बना दिए, लॉरा वोल्वार्ड्ट ने 114 बना दिए, मरिजन कैप ने इंडिविजुअली, बाकी कुछ कुछ प्लेयर्स का कंट्रीब्यूशन आया और सिर्फ 4 रन से साउथ अफ्रीका हारी। तो ओवरऑल जो बैटिंग है वो बढ़िया देखने को मिली। एंड आज के लिए भी कहीं ना कहीं आपको सेम चीज़ होती हुई दिख सकती है कि भाई बैटिंग आपको बहुत बढ़िया करते हुए दिख सकती है दोनों ही टीम्स, अगर मैं बोलूँगा कोई चोक ना करे तो, क्योंकि ये उस तरीके का ग्राउंड है जहाँ पर 260 270 तो आ, मैं बोलूँगा नॉर्मल होना चाहिए, उससे ऊपर ही आना चाहिए स्कोर, उस तरीके की विकेट रहती है। बाकी अभी तक की अगर बात की जाए ना तो 14 मैचेस हो चुके हैं, 6 बैटिंग फर्स्ट और 8 जीते भाई बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। आ, वहीं पर 200 से नीचे ऐसा है कि 10 बार टोटल बना है, 200 से 250 के बीच में 2 बार, 250 से 300 के बीच में और एक बार, 300 से ऊपर तो पिछला मैच जो था उसमें एक ही बार बना था। बाकी नॉर्मल यहाँ पर स्कोर थोड़े से कम देखने को मिले, बट वो मैचेस भी काफ़ी टाइम हो चुके हैं, मैं बोल सकता हूँ इस चीज़ को। नेक्स्ट अगर बात की जाए इंडियन टीम की, यहाँ से Playing11 की, सबसे पहले इंडियन टीम की बात कर लेते हैं तो स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, उसके बाद में दयालन हेमलता है, हरमनप्रीत कौर, जमीमा रोड्रिगेज, ऋचा घोष है, then Deepti Sharma, पूजा वस्त्राकर, राधा यादव, आशा शोभाना और रेणुका सिंह को बाहर करके पिछले मैच में अरुंधति रेड्डी को खिलाया गया। और क्या ही ज़बरदस्त बॉलिंग की और क्या ही ज़बरदस्त मैं बोलूँगा इन्होंने अपनी पहली विकेट निकाली। तो ये है फिलहाल के लिए देखो इंडिया की तरफ से Playing11। अब अगर इसमें हम यहाँ से बात करें आ, तो स्मृति मंधाना जिन्होंने भाई अब तक दो मैचेस लगातार सेंचुरी लगा चुकी है, ठीक है। अब कहीं ना कहीं वो खतरा भी रहता है कि दो मैच लगातार सेंचुरी आ चुकी है, क्या तीसरे मैच में परफॉर्मेंस आएगा कि नहीं आएगा, बट फिलहाल के लिए ना बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बैटिंग जो है स्मृति मंधाना की तरफ से देखने को मिल रही है। और ऐसा भी नहीं है कि भाई बहुत कैचेस छूट रहे हैं इनके, कि भाई दो तीन कैच छूट गए तब जाके एक सेंचुरी आई है, वो वाली चीज़ भी देखने को नहीं मिल रही है। तो फिलहाल के लिए आई थिंक स्मृति मंधाना बहुत बढ़िया फॉर्म में है। एंड एक वो यहाँ पर जो आरसीबी के प्लेयर्स का चलना है वो मैं बोलूँगा कंटिन्यू फिलहाल के लिए हो रहा है, तो कहीं ना कहीं स्मृति मंधाना ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनती है। एंड आज के लिए कहीं ना कहीं को सी वी सी चॉइस भी अपने पास में बनकर आ जाती है। नेक्स्ट अगर बात करें शेफाली वर्मा, जैसा मैं बोलता हूँ कि भाई हिट और मिस टाइप खिलाड़ी है, शुरुआत में अगर ये रुक गई चार पाँच ओवर तो बहुत बढ़िया, और अगर नहीं तो फिर ये जल्दी आउट होती हुई दिख जाती है, अगर रुक गए तो फिर वो पचास साठ ही देखने को मिलेगा आपको उनकी तरफ से। बाकी एक सी वी सी कॉम्बिनेशन आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो आपकी ग्रैंड लीग टीम्स में स्मृति मंधाना और शेफाली वर्मा का। एंड शेफाली वर्मा एसएल के लिए आई थिंक एक डिसेंट चॉइस फिलहाल के लिए है। बाकी उसके बाद में दयालान हेमलता है, पिछले मैच में बड़ी यहाँ से शुरुआत में बोलो इन्होंने भी की थी, चौबीस उन्होंने बनाए थे, उससे पहले बारह देखने को मिले। उससे पहले अगर रिसेंट फॉर्म देखें तो कुछ हाँ इनिंग्स बढ़िया इनकी तरफ से देखने को मिल जाती है, और कहीं ना कहीं अब वो एक मैं बोलूँगा पहचान हेमलता की बन रही है कि भाई आओ दो तीन छक्के लगा कर दिखाओ और फिर यहाँ से आउट हो, तो वो पावर तो है इनके अंदर छक्के लगाने वाली, तो डेफिनेटली यहाँ से दयालान हेमलता आपकी जीएल टीम के लिए एक बेहतर ऑप्शन है। एसएल के लिए मैं थोड़ा एक फिफ्टी फिफ्टी टाइप रखूँगा इनको। हाँ, बाकी उसके बाद में हरमनप्रीत कौर है, पहले में दस रन जीरो विकेट पर दूसरे में भाई इन्होंने बना दिए एक सौ तीन यहाँ से, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त मोलो में बैटिंग इनकी तरफ से देखने को मिली। बाकी आज के लिए ऑब्वियसली पिछले में सेंचुरी है तो आज के लिए लेना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। अब बोलोगे तुम तो एक मैच के ऊपर देख कर लेते नहीं, बट हाँ वो फॉर्म काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, वो शॉट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिले एंड एक बैटिंग पिच है तो डेफिनेटली फिर हरमनप्रीत कौर यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाती है ऑब्वियसली। देन यहाँ से जैमा रोड्रिगेज है, अब पिछले मैच में पार्टनरशिप काफ़ी बड़ी बन गई थी तो रोड्रिगेज की तो बैटिंग देखो भाई आई नहीं, चार सॉरी पाँच नंबर पर उनकी जगह पर ऋचा घोष को भेजा गया जिन्होंने बना दिया पच्चीस not out. And wicket keeper अपने लिए सॉर्टेड है, ऋचा घोष एकदम सही है। आ, दूसरी टीम की जो विकेट कीपर है, पहले तो सिनालो जाफ्ता थी आ, पहले मैच में, दूसरे में मैकडी रीडर को बुलाया गया, बट दोनों का जो बैटिंग ऑर्डर है वो बड़ा नीचे रहता है एंड दोनों का ऐसा है कि भाई अगर किस्मत है अगर वो पंद्रह बीस पच्चीस रन बना दे तो, वरना उनका जो स्कोर है वो ज़ीरो से और दस की रेंज में ही मोस्टली रहता है दोनों का ही। तो यहाँ से ऋचा घोष को लेना एक मैं बोलूँगा कि चाहे एक मजबूरी समझो कुछ भी, बट अपने पास में ये समझ के चलो कि विकेट कीपर में ऑप्शन एक ही बनता है। नेक्स्ट यहाँ से Jemimah Rodrigues, I don't think उतना बेहतर फिलहाल के लिए ऑप्शन अपने पास में है। एंड नेक्स्ट यहाँ से दीप्ति शर्मा है, विकेट निकाले दोनों मैचेस में दो दो, एक में दो रन भी बनाए थे थर्टी सेवन, ऑब्वियसली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक वीसी चॉइस के लिए अपने पास में रहेंगी। बाकी पूजा वस्त्राकर है, इनकी तरफ से भी दो मैच में अब तक तीन विकेट आ चुके हैं, पिछले में दो, दूसरे में एक, सॉरी पहले में एक, दूसरे में दो विकेट निकाला, एक में इकतीस रन भी थे। देन यहाँ से राधा यादव है, पहले ओडीआई में एक विकेट था, दूसरे में यहाँ से ज़ीरो देखने को मिले। हालांकि इस पिच पर स्पिन होती है बट फिलहाल के लिए तो कुछ ज़्यादा देखो देखने को मिल नहीं रहा है, तो उतना भरोसा अब मैं बोल सकता हूँ कि कहीं ना कहीं स्पिनर के ऊपर करना बेकार है। आशा शोभाना पहले मैच में चार विकेट और दूसरे में इनकी तरफ से भी सिर्फ जीरो विकेट देखने को मिले। अरुंधति रेड्डी की जो बॉलिंग थी वो काफ़ी ठीक थी। और देखो अब वैसे तो इस पिच पर स्पिन सही होती है, बट अगर आपने ये मैच लाइव देखा तो आपको पता होगा शुरुआत में जो पेसर्स है ना वो बहुत गजब की बॉलिंग कर रहे हैं। इवन रेणुका सिंह ने जब पहले मैच में विकेट निकाला था तो भी बहुत बढ़िया बॉल से निकाला, मतलब इन स्विंग से। दूसरे मैच में अरुंधति ने जो विकेट निकाला उसमें मैं बोलूँगा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बॉलिंग और इन स्विंग से विकेट निकाला था, तक मेरे को याद है इन स्विंग से निकाला था। तो कहीं ना कहीं पेसर्स को शुरुआत में अच्छी मदद मिल जाती है। तो अरुंधति रेड्डी अगर रिस्क लेना चाहे तो ले सकते हैं, क्यों? क्योंकि साउथ अफ्रीका की ओपनिंग पार्टनरशिप हो या नंबर तीन का खिलाड़ी हो, फिलहाल के लिए ज़्यादा कुछ खास कर नहीं रहे हैं, ठीक है। तो वो चांसेस है कि अरुंधति रेड्डी शुरुआत में एक से दो विकेट यहाँ से लेके जा सकती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ से अपने भाई बेंच प्लेयर्स की, तो उसमें फिर यहाँ से रेणुका सिंह है, श्रेयंका पाटिल हमें देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट यहाँ से उमा छेत्री, प्रिया पूनिया और यहाँ से साइका इशाक रहेंगी। अब चूंकि तीसरा मैच है, इंडिया सीरीज ऑलरेडी जीत चुकी है, तो इस मैच में भाई चांसेस है या तो शेफाली वर्मा की जगह पे प्रिया पूनिया को लाया जाए या फिर जयमा की जगह पर प्रिया पूनिया को लाया जाए, ठीक है। एक ऑप्शन तो ये हो जाता है। दूसरा है आशा शोभाना की जगह पर श्रेयंका पाटिल या फिर साइका इशाक का खेलना, ठीक है। राधा यादव की जगह पर साइका इशाक आ सकती है, वो left arm orthodox, left arm orthodox, ये हाई चांसेस बनते हैं। श्रेयंका पाटिल आशा शोभाना की जगह पर वो थोड़े एक मेरे को फिफ्टी फिफ्टी चांस लगते हैं, हो सकता है टीम खिला भी ले, हो सकता है ना भी खिलाए, बट हाँ ऑब्वियसली श्रेयंका पाटिल अगर खेलती है तो इंपॉर्टेंट तो बनेंगे। पिछला उनका कुछ जो आ, महीने रहे ना पिछले, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहे, विकेट्स उन्होंने बढ़िया निकाले एकदम, बॉलिंग भी काफ़ी ज़्यादा सही है, तो इस वजह से तो यहाँ से श्रेयंका पाटिल इनकेस अगर खेलती है तो पिक कर सकते हैं। प्रिया पूनिया अगर बैटिंग ऊपर करे तो पिक करना है, और साइका इशाक I think एक डिसेंट अपने पास में चॉइस बन जाएंगी अगर खेलती हैं तो ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते, वो दोनों ऑप्शन बनेंगे। तो ये है इंडिया की तरफ से भाई जो बेंच है एंड सारी चीज़ें। अब पिछले मैच में तो और बहुत सबसे डलवा दिए गए थे, मतलब भाई यहाँ से शेफाली वर्मा ने बॉलिंग कर दी थी, बट उसके अलावा अगर देखा जाए तो अरुंधति रेड्डी जो भी आए, बाकी आशा शोभाना वगैरह की जो भी खेले उसका नाम, तो अरुंधति रेड्डी, आशा शोभाना, राधा यादव, पूजा वस्त्राकर, दीप्ति शर्मा, ये तो जाती भाई पाँच बॉलर, ठीक है। एंड सिक्स बॉलर यहाँ से कौन हो सकती है? I think भाई देखो ऐसा है कि ये पांच बॉलर के साथ में बॉलिंग कराई जा सकती है। सिक्स्थ बॉलर खुद यहाँ से हरमनप्रीत कौर या शेफाली वर्मा में से कोई हो सकती है। स्मृति मंधाना वो पिछले मैच विकेट एक विकेट ले दिया, वो आपको पता है कि कितने तुक्के वाला विकेट था, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ से अपने साउथ अफ्रीका टीम की, तो भाई लॉरा वोल्वार्ड्ट, तस्मिन ब्रिट्स और उसके बाद में एनिक बोश है। Then एने बोश, then यहाँ सुनील लूस, मरीजन कैप, M D Klerk, N संज्ञा से, मेक डी रीडर, मसाबता क्लास, अलावा और यहाँ से खाका। तो ये है फिलहाल के लिए साउथ अफ्रीका की तरफ से Playing11. मरीजन कैप बॉलिंग नहीं करा रही है एंड मोस्ट प्रॉब्ली इस मैच में भी नहीं कराती हुई दिखने वाली है फॉर अ रीज़न।
आ, तो ये है साउथ अफ्रीका की तरफ से Playing11। बाकी देखो अगर इधर से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो अभी फ़िलहाल के लिए इंडियन टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है साउथ अफ्रीका की तरफ से। वो बहुत ऐसा नहीं है कि सब खिलाड़ी अच्छा कर रहे हैं या भाई चार पांच अच्छा कर रहे हैं, इनकी तरफ से गिने चुने दो चार खिलाड़ी है जो फिलहाल के लिए बढ़िया कर रहे हैं। तो एक seven four, seven four six five combination भी टीम का बनेगा। और ज़रा साउथ अफ्रीका की तरफ से देख भी लेते हैं। लॉरा वोल्वार्ट इधर से ऑब्वियसली भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर आप देखोगे इनके पिछली चार इनिंग्स, एक में ये सिंगल डिजिट स्कोर पर आउट हो गई, तीन मैच सेंचुरी लगा चुकी हैं। लास्ट मैच इन्होंने 135 लगाए, उससे पहले 4, और इस सीरीज़ में आने से पहले जो मैचेस खेले थे उसमें भी 184 और 110 का स्कोर था। ठीक है, यहाँ पर स्मृति मंधाना की सात या तकरीबन आठ सेंचुरीज है, ठीक है, 80-90 इनिंग में। लॉरा वोल्वार्ट ने पिछले चार इनिंग में तीन लगा दिए। ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनेंगे। तज़मन ब्रिट्स वो रिस्की ऑप्शन है बिल्कुल एक, तो ग्रैंड लीग वगैरह आपके लिए मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि तज़मन ब्रिट्स आपकी टीम में होनी चाहिए। सब में नहीं बट कुछ टीम्स में ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि खिलाड़ी ठीक है बट फिलहाल के लिए मेरे को ज़्यादा चांसेस उनके लग नहीं रहे, क्योंकि अगर हम देखें तो भाई ज़्यादा कंसिस्टेंट खिलाड़ी नहीं है ये। उसके बाद में एनेक बोश है, दोनों मैचेस में बॉलिंग कराई है एज एन ऑलराउंडर, बट ज़्यादा कुछ खास रहा नहीं है। पहले मैच में पाँच, दूसरे में अट्ठारह। उससे पहले अगर आप स्कोर देखोगे तो काफ़ी सही चल रहा था, ठीक है, forty four, fifty, twenty seven, thirty nine का स्कोर, बट यहाँ आते थोड़ा सा बिगड़ गया है and I don't think so कि वो ज़्यादा ठीक होने वाला फिलहाल के लिए है। सुनील लूस वो एक्सपीरियंस खिलाड़ी हो सकता है आपको रन बनाते हुए दिख जाए। पहले में तैंतीस, दूसरे में बारह, और बड़े टाइम बाद इनसे भी बॉलिंग कराई गई, बट इनको स्पेल में लाया गया था ट्वेंटी नाइन थर्टी ओवर के आसपास। आ, बाकी उसके बाद में मरीजन कैप है, बॉलिंग करा नहीं रही है। पहले मैच में चौबीस, दूसरे में एक सौ चौदह, बैटिंग से अच्छा कर सकती हैं आज के लिए भी एंड डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनने वाली है। क्योंकि देखो जो प्लेयर्स डब्ल्यू पी एल में खेली है ना, उनको कहीं ना कहीं वो एक अंदाज़ा है पिच का, ठीक है, बेंगलुरु के पिच का कि भाई इस तरीके से बेंगलुरु के पिच जो है बिहेव करती है। तो यहाँ पर फिर वो लॉरा वोल्वार्ट हुई या फिर मैं बोल सकता हूँ मरीजन कैप हुई या इनकी जो बॉलर्स है जो यहाँ पर खेलती है वो काफ़ी फिर इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो यहाँ से obviously Marizanne Kapp and Laura Wolvaardt अपने पास में दो ऑप्शन हो जाती है। सुनील लूस भी एक वो फिफ्टी फिफ्टी टाइप ऑप्शन में ज़रूर रखूँगा, लेना चाहो तो ले सकते हो भाई। एंड नेक्स्ट यहाँ से फिर एंडी क्लर्क है, पिछले मैच में जैसा मैं बोला था शामिल इनको किया जा सकता है। अट्ठाईस रन और जीरो विकेट इनके तरफ से देखने को मिले। उससे पहले चार रन नॉट आउट, उन्नीस पच्चीस रन एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, एक रन दो विकेट और एक सौ छः रन दो विकेट तो इनका रिसेंट फॉर्म है। चांसेस है कि एक ना एक विकेट आज के लिए भी भाई देखो ऐसा है कि स्पेशली अगर पहले बॉलिंग होती है तो निकाल सकती है। नेक्स्ट उसके बाद में संगीशे है, ज़्यादा कुछ खास किया नहीं, पहले मैच में तो ठीक थे पॉइंट्स, आठ रन एक विकेट, दूसरे में तो फिर वो दोनों मामलों में ही ज़ीरो ज़ीरो देखने को मिला है। नेक्स्ट यहाँ से सात रन एक विकेट, अड़तीस दो, चार रन एक, चार रन पाँच और ज़ीरो रन ज़ीरो विकेट इनकी तरफ से रहा है। तो एक डिसेंट प्लेयर, कभी कभार ये आप देखोगे कि जो इन्होंने पॉइंट्स ना दिए हों, वरना या तो बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से पॉइंट से देकर जाती हैं। उसके बाद में यहाँ से मैक डे रीडर है, वही बैटिंग में नीचे, और अगर आप इनके भी भाई पिछले चार पाँच स्कोर देखोगे तो आपको वो सिनालो जाफ्ता और ये दोनों एकदम बराबर लगेंगी, और पता नहीं क्यों बट सिनालो जाफ्ता को बाहर कर दिया गया, मे बी हल्की फुल्की इंजरी थी।
ज़ीरो रन नोट आउट, एक छः रन नोट आउट और यहाँ से पाँच रन नोट आउट है। और यहाँ पर इन केस अगर सिनालो जाफ्ता भी खेलिए वो भी बैटिंग नीचे ही करेंगे तो अपने पास में एक ऑब्वियस ऑप्शन विकेट कीपर में वो ऋचा घोष का ही रहता है। नेक्स्ट उसके बाद में मसाबता क्लास है जिन्होंने दो मैचेस दोनों विकेट निकाले। लावा की तरफ से भी दो मैचेस और दोनों में ही विकेट्स देखने को मिले हैं। खाका ने पहले मैच में तीन, दूसरे में जीरो विकेट लिए। तीन में से कहीं ना कहीं एक से दो बॉलर के साथ में जा सकते हैं, चाहे तो फिर आप यहाँ से क्लास प्लस लाभा को रख लो, चाहे फिर आप यहाँ से खाका प्लस लाभा को रख सकते हो, दोनों में से कोई एक, या फिर अगर किसी एक के ही साथ में जा रहे हो तो फिर आई थिंक कि यहाँ से खाका ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, फॉर्म उनका ज़्यादा बेटर है। आ, क्लास ने ऑब्वियसली दोनों मैचेस में विकेट लिए, बट स्टिल मैं खाका पे थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ से भरोसा दिखाने वाला हूँ। बाकी बेंच पे एने डायरेक्शन है, पहला मैच के बाद में बाहर बैठा दी गई डेल में टकर, टेमू से तुमी सेखो ने, और यहाँ से सिनालो जाफ्ता एंड एल एलजी मैरी मैक्स यहाँ से रहती है, ठीक है। तो ये है फिलहाल के देखो साउथ अफ्रीका की तरफ से Playing11. सेखुने को खेलने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, बाकी तो और किसी के भी भाई यहाँ से कम ही लगता है कि कोई और आपको खेलता हुआ दिखेगा। आ, बाकी इस वेन्यू पर बात की जाए तो तेरह में से आठ मैचेस है जो इंडियन टीम ने जीते हैं, पाँच हारे भी हैं। साउथ अफ्रीका की कहानी थोड़ी ज़्यादा ख़राब है, उन्होंने छः में से भाई दो जीते हैं और चार मैचेस उन्होंने हारे हुए हैं, तो ज़्यादा अच्छे हाल साउथ अफ्रीका के रहे नहीं है। इस ग्राउंड पर अगर मैं बात करूँ तो स्मृति मंधाना का जो एवरेज है वो चालीस का हो चुका है, कहाँ इक्कीस से शुरुआत हुई थी और एवरेज अभी पहुँच चुका है चालीस पर। बड़े प्लेयर्स का एवरेज सुधरा है इस सीरीज़ में, दो ही मैचेस में सोचो। स्मृति मंधाना दस मैच में भाई चार सौ रन है इनके नाम इस ग्राउंड पर, चालीस का एवरेज आपको देखने को मिल जाता है। हरमनप्रीत कौर नौ मैच में तीन सौ नौ, फिफ्टी वन का एवरेज इनका भी हो चुका है। कैप की बात करें पाँच मैच में वन सिक्सटी टू है बत्तीस के एवरेज के साथ में। वोल्वर्डेट दो मैच में एक सौ उनतालीस, जिसमें एक मैच में चार रन थे, एक मैच में एक सौ पैंतीस रन है, और दीप्ति शर्मा चार मैच में एक सौ चार रन के साथ में। तो ये रहते हैं भाई अपने जो वेन्यू लीडर्स हैं बैटिंग सेक्शन से, जिसमें कि वोल जिसमें चाहे वोल्वर्डेट हो, अरे जिसमें चाहे वोल्वर्डेट हो, कैप हो, कोर हो, मंदना हो, सबका रिकॉर्ड बढ़िया देखने को मिल जाता है। वहीं पर अगर बॉलिंग की बात करें तो भाई इसमें दो बॉलर तो ऐसे हैं जो फिलहाल के लिए बॉलिंग कराते नहीं है, कोर का भरोसा नहीं है, करा भी दे ना भी कराए, और कैप फिलहाल के लिए करा नहीं रही दो मैच से। दीप्ति शर्मा छः मैच में नौ विकेट इनके नामों में देखने को मिल जाते हैं। हेड टू हेड की अगर बात करें तो भाई तीस मैचेस हो चुके हैं, इंडियन टीम ने सत्रह जीते हैं, साउथ अफ्रीका ने सिर्फ जीते हैं अब तक बारह, और एक मैच ऐसा है जो उनका नो रिजल्ट भी रह चुका है। वहीं पर अगर हम बात करें यहाँ से अपने भाई एटवर्ड लीडर्स की बैटिंग सेक्शन से, तो फिर उसमें सबसे ऊपर नाम आता है वापस से स्मृति मंधाना का। एवरेज इस बार आपको देखने को मिलेगा हेड टू हेड में पचास प्लस का, यहाँ से फिफ्टी टू का एवरेज हो चुका है। कोर की बात करूँ फिफ्टी थ्री का एवरेज है, बट कोर का इसलिए क्योंकि भाई बीस में से सात बार नो डाउट भी रही है। बट वहीं पर अगर मैं मंदना की बात करूँ तो हाँ ये नो डाउट नहीं रही है, एवरेज जो है वो एकदम रियल और एकदम बढ़िया देखने को मिलता है यहाँ से। फिफ्टी टू का एवरेज, फिफ्टी थ्री का कोर का है। वोल्वर्डेट अठारह मैच में छः सौ बत्तीस रन भाई इनके नाम भी है, जिसमें अगर हम देखें तो थर्टी सेवन का एवरेज इनका भी है। दीप्ति शर्मा ने सोलह मैच में चार सौ चौबीस रन बनाए हैं बत्तीस के एवरेज के साथ में।
मरिजन कैप ने 21 मैच में 518 बनाए हैं 32 के एवरेज के साथ में। हालांकि इनकी एक दो पारियां ही हैं कैप की जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, बाकियों में वो 15, 20, 30 के रन, डिसेंट रन जो वो देखने को मिल जाते हैं। सुनील लूस ने 16 मैच में 305 रन है 20 के एवरेज के साथ में, और प्रिया पूनिया 5 मैच में 145 रन है भाई 36 के एवरेज के साथ में। इनकेस अगर खेलती है तो ठीक ठाक इनका जो है वो रिकॉर्ड रहता है। आ, वहीं पर विकेट्स के मामले में कैप का नाम सबसे ऊपर तो आता है। आयाबोंगा खाका 20 मैच में 19 विकेट है, दीप्ति शर्मा 20 मैच में 16 विकेट के साथ में, हरमनप्रीत कौर 17 मैच में 10 विकेट है, मसाबता क्लास के नाम यहाँ से आपको 9 मैच में भाई 9 विकेट देखने को मिल जाते हैं, और तीमू सेकोने ने भी करीबन बराबर बराबर विकेट्स निकाल रखे हैं 6 मैच में 6, और संगे से की बात की जाए तो 8 मैच में 6 विकेट इनके नाम भी है, हालांकि थोड़ी महंगी साबित हुई है एंड स्ट्राइक रेट भी थोड़ा सा ज़्यादा है 57.80 का। तो ये हमारे लिए जो हेड टू लीडर्स रहते हैं बैटिंग से, एंड then यहाँ से बात की जाए तो अपने बॉलिंग सेक्शन से। उसके बाद में आ जाते हैं टीम के ऊपर, बट उससे पहले आपके लिए गिव अवे का सवाल भी है और वो ये है, आज के लिए आपको लिखना है कि हाईएस्ट रन स्कोरर कौन होने वाला है। बस ध्यान रखना, स्पेलिंग गलत मत लिखना और नाम सही लिखना, ठीक है। बाकी देखो अगर बात की जाए अपनी टीम की तो ऋचा घोष को मैंने पिक किया हुआ है यहाँ से, कहाँ गए अपना पेन चला जाता है। आ, तो Richa Ghosh obviously wicket keeper section से, कौर एंड मंदना को रखा है, एक रिस्क लिया शेफाली वर्मा के ऊपर, उनको अगर पिक करना है तो वस्त्राकर की जगह पर। बाकी वोल्वार्ड्ट है, कैप है, एंडी क्लर्क, दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्राकर, शोभाना आशा रेड्डी एंड then यहाँ से आया बुंगा खाका। ग्रैंड लीग की टीम में ना कैप वगैरह को ड्रॉप करके जरूर रिस्क लेना, ठीक है। कैप की जगह पर तजमन ब्रिट्स वगैरह को आप पिक कर सकते हो, आ, या फिर यहाँ से एन ए बोश को आप रख सकते हो, तो वो ऑप्शन आपके पास में रहेगा। तो कैप को ज़रूर एक ड्रॉप कर लेना अपनी स्मॉल लीग की टीम में, सॉरी ग्रैंड लीग की टीम में, माफ़ करना। आ, बाकी काका रेड्डी और शोभाना आशा है। कैप्टन किया मैंने स्मृति मंधाना को, वाइस कैप्टन किया दीप्ति शर्मा को। वाइस कैप्टन के लिए अगर रिस्क लेना है तो शोभाना आशा एक आपके पास में ऑप्शन रहेगा, या इन केस अगर श्रेयंका पाटिल खेलती है और वाइस कैप्टन के लिए थोड़ा सा risky option, but Laura Wolvaardt भी रहने वाली है, ठीक है। तो ये हो जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो, एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।